मैं हूँ शेली तनेजा, आए सबसे पहले नज़र डालते हैं कुछ एहम खबरों पर प्रधान मंत्री ने कहा है कि सरकार की सबसे बड़ी प्रात्मिकता यूकरेन में भारते चात्रों और नागरिकों की सुरक्षा और उन्हें यूकरेन से बाहर लाना है प्रधान मंत्री ने रूस के राष्ट्रपती से फोन पर की बात हर्याना सरकार द्वारा राज्ये को नशा मुक्त बनाने के लिए उठाई जा रहे हैं सक्त कदम और चंदिकड के रोस गार्डन में आज से शुरू हुआ पचासमा रोस फेस्टिवल कीव में भारती दूतावास ने यूकरेन सरकार को भारते विद्यार्थियों की सुरक्षा के बारे में पत्र लिखा है 15,000 से अधिक भारते विद्यार्थी यूकरेन के विबिन क्षेतरों में फसे हैं पत्र में भारतिय दूतावास ने कहा है कि भारतिय विद्यार्थियों की सुरक्षा सुनिश्चित की जानी चाहिए और वो जहां है वहां बने रहने की अनुमती दी जानी चाहिए। भारतिय दूतावास ने यूक्रेन सरकार से वहां फसे लोगों को भोजन पानी जैसी आवशक सुवधाईं उपलब्द कराने का प्रयाप प्रबंद करने को कहा है। लेकनी है कि यूक्रेन में फसे हुए विद्यार्थियों ने काफी संख्या में पंजाब के विभिन स्थानों के समबंदित विद्यार्थी हैं कुछ विद्यार्थी हर्याना से भी हैं पिछले कुछ दिनों के दौरान काफी विद्यार्थी वापिस भी आए हैं अधिकतर वि प्रधान मंत्री कार्याले के विग्यप्ती में कहा गया है कि श्री मूदी ने द्रिड विश्वास व्यक्त किया है कि रूस और नैटो समू के बीच मतभीदों का समाधान केवल पून निष्ठा बात्चीत से ही हो सकता है। प्रधान मंत्री ने तुरंत हिंसा रोके जाने की अपील की और सभी पक्षों से तनाव में कमी लाने के उद्धेश्य से राय नाइक बात्चीत के लिए प्रयास करने को कहा। कि सरकार की सबसे बड़ी प्रात्मिक्ता यूकरेन में भारतिय चात्रों और अन्य नागरिकों की सुरक्षा और उन्हें यूकरेन से बाहर लाने की है। विदेश सचेव हर्श्वदन श्रिंखला ने बताया कि पिछले महीने से यूकरेन में उभरती स्थिती से निपटने के अनेक कदम उठाए गए है। यूकरेन में भारतिय नागरिकों का पंजीकरन करीब एक महीने पहले आरंब कर दिया गया था। यूकरेन में अनेक चात्रों सहित लगबग 20,000 भारतिय थे जिन में से करीब 4,000 लोग वहां से सुरक्षित वापिस आ गए है। देश में अब तक 176,86 लाग से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। स्वास्ते मंतराले ने बताया कि कल 32,4,000 से अधिक टीके लगाए गए है। स्वास्त होने की दर इस समय 98.49 प्रतिशत है। कल लगबग 27,000 लोग संक्रमन मुक्त हुए हैं जबकि 23,000 लोग में संक्रमन की पुष्टी हुई है। इस समय 1,34,200 35 संक्रमन का उपचाच चल रहा है। अब तक 76,45,000 लोग परीक्षन कराए जाच चुके हैं। कल 10,30,000 से अधिक नमूनों का परीक्षन किया गया। केंदर सरकार ने राजजयों और केंदर शासिर पदेशों को 173 करोड 22 लाग से अधिक कोविड रोधी टीके निशलक उपलब्द करवाए हैं। हर्याना के मुख्यमत्री मनुहरलाल ने कहा कि वर्तमान समय में नशा समाज के लिए गंभीर चिंता का विशे बन गया है और राजजय सरकार द्वारा नशे को रोकने के लिए कड़े कदम उठाए जा रही हैं। चंदेगर में प्रेसवारता को संबोधित करते हुए उन्होंने मादक परदार्थों को रोकने के लिए राजजय सरकार द्वारा उठाए गए कदमों की। जानकारी देते हुए कहा कि गत वर्ष नशे से संबंदित सभी पहलूओं पर गहन अध्यन करने के बाद हर्याना राजजय नार्कोटिक्स नियंतरन ब्यूरो द्वारा एक व्रिस्तित स्टेट आक्शन प्लान बनाया गया है। समाज के हर आयूवर के नाग्रिकों को नशामुक्त हर्याना के यग्यक में सम्मेलत करने के लिए ग्राम, वाड, क्लस्टर, सब्डिविजिन, जिला, विराज़े मिशन टीमों का गठन किया गया है। हमने इस सारी चीजों के रोगठाम के लिए 2018 में ही हर्याना स्टेट नर्कोटेक्स कंट्रोल ब्यूरो अलग से बनाया था। और उसके बाद कुछ आसपास के राज्यों को साथ लेकर के और हमने एक एंटीड़क सेक्ट्रेट भी बनाया पंचकुला में जो भी उत्तर भारत के राज्ये हैं जिसके अंदर जमू कश्मीर है, पंजाब है, चंडीगड है, हिमाचल है, उत्राखंड है, दिल्ली है, ऐसे सब राज्यों को साथ लेकर के मैंने स्वेम उसमें लिड ली थी शिक्षन संस्थानों को भी इस बुराई से बचाने के लिए एक विशेश कारिकरम प्रारंब किया जा रहा है, उन्होंने कहा कि इन दत सदस्ये टीमों का गठन मार्च के अंद तक किया जाएगा और इन में पांच स्थाने प्रतिनिधी और पांच अधिकारी शामिल होंग ब्यूरो द्वारा नशा पीड़तों की सहायता और नशे के अवेद कारोबार में समलिप्त अधिकारियों की सूचना देने के लिए टॉल फ्री नंबर 9050891508 जारी किया गया है, जो 24 घंटे खुला रहता है इसके उपर कोई भी हर्याना का व्यक्ति, अगर कहीं पर भी कोई भी ऐसी एक्टिविटी हो रही है, जो नशे से संबंदित है, तो वो इसकी सूचना दे सकता है और सूचना देने वाले का बिलकुल गुपत रखा जाएगा, और उसके पर कारवई की जाएगी, और उनको कारवई का हमने एक माबदन बनाया है, कि जो भी केस पकड़ा जाएगा, चैए वो छोटा है, चैए वो बड़ा है, उसके डेड एंड तक जाया जाएगा उन्होंने कहा कि अब तक 18,937 चापेमारी की गई है, किसी भी मामले में देरी के लिए, इंस्पेक्टर रैंक के अधिकारी से लेकर, पुलिस अधिक शक्तक के अधिकारी जिम्मेदार होंगे हराना के स्वास्तेमंतरी अनल विजने चन्दिघर में स्वास्ते विभाक्य अधिकारी की बैचक की अधिक शक्तक की बैचक में उन्होंने कहा कि राज्य के सौ बिस्तर से अधिक शमता वाले 31 नागरिक असपतालों में केटरिंग की सेवा दी जाएगी और इसके लिए स्वास्ते विभाग्य अधिकारियों को निर्देश दिये गए हैं ताकि मरीजों को अस्पतालों में ही भोजन की विवस्था महिया हो सके राज Agreement के नागरिक अस्पतालों में प्राइविट कमरों की संख्या को भी बढ़ाया जाए और इस दिशा में कारवाई को अमल में लाया जाए उन्होंने कहा कि हर्याना के नागरिक अस्पतालों को एर कंडिशन बनाने का परियास जारी है तता अस्पतालों में आक्सीजन युक बिस्तरों की संख्या को बढ़ाने के लिए अधिकारियों को निर्देश दिये गए हैं गुरुगराम हिसार वे करनाल में अत्याधुनिक तक्निकों से लेस नागरिक अस्पतालों को तयार किया जाएगा जिस पर काम जारी है उन्होंने कहा कि हर्याना में उच्च गुनवक्ता परक स्वास्ते सुविधाएं नागरिकों को उपलब्ध हों ताकि प्रदेश में किस नागरिकों प्चार के लिए राज्य से बाहर ना जाना पड़े इसके लिए जल्द ही स्वास्ते संबंदी मैपिंग के कारियों को शुरू किया जाएगा विभिन रंगों के गुलाब के फूलों की खुश्पू बखेरता हुआ पचासवां तीन दिवसी एक गुलाब मेला आज चंदिगर के सेक्टर 16 स्थित रोस गार्टन में शुरू हो गया चंदिगर के पिशासक बनवारिलाल पुरोहित ने इस रोस फेस्टिवल का उदगार्टन किया उन्होंने फेस्टिवल में प्रदर्शत विभिन फूलों को देखा और फूलों पर अधारित एक कविता भी सुनाई सिर पर है हरी डाला जाओं, सव पर है हरी डाला जाओं, चाहा नहीं, देवी के सिर पर चडूँ और भाग के पर इठलाओं उदगार्टन के समय प्रशासक के सलाकार धरमपाल और चंदिगर के डिप्टिक कमिशनर विने प्रताप सिंग भी उपस्तित रहे चंदिगर के मेर सर्बजीत कौर ने कहा कि फिस्टिवल में विभिन प्रकार के फूलों के सिडावट की गई है बेस्ट गार्डन को सम्मानित किया गया, 800 से अधिक किसम के फूल प्रशित किये गई है इस बार रोज फेस्टिवल में रोजाना सांस्कृतिक कारिकरम भी होंगे विभिन राज्यों के लोग नृतिवे शेत्रिय कला का पदर्शन विशेश आकर्शन का केंदर रहेंगे रोज फेस्टिवल में एक सेलफी पॉइंट बनाया गया है जिसमें आयलाफ चांदिगर लिखा गया है एक वेक्सिनेशन केंदर भी कायम किया गया है रोज फेस्टिवल के दुरान कोविट प्रोटोकॉल को कायम रखने की विशेश कोशिश की जा रही है आउट्रीच ब्यूरो चंदिगर द्वारा आजादी का अमरित महाथसव को समर पे तीन दिवसिये चित्र प्रदरशनी एवं आउट्रीच प्रोग्राम की शुरुआत की गई है रोज फेस्टिवल के दुरान इस प्रदरशनी में सुतनता सिनानियों का इतिहास और उनके द्वारा देश की आजादी में पाए गई यूगदान को चित्रों के मात्यम से दर्शाया गया है पत्र सूचना कारया लेके एडिशनल डारेक्टर जोर्नल राजिंदर चौधरी ने बताया कि प्रदरशनी के अलावा विभिन कारिक्रम भी करवाए जाएंगे इसके पीछे जितना बड़ा बलीदान हमारे इन सुरतंता सेनानियों ने दिया अगयर मुस्त बलीदान को याद रखें उनके बारे में अपनी जानकारी रखें तो कहिना की हमारी नीव मजबूत होती है और उस मजबूत नीव से एक भविश्य के निर्मान में मदद मिलती इस प्रदर्शनी का उदेश्य रोज फेस्टिवल में आने वाले लोगों को सुरतंतता सेनानियों के बारे में जानकारी उपलब्द करवाना है प्रदर्शनी में स्वास्ते विभाग, ओपन स्कूल, महिलावे शिशुविका, स्किल डवलप्मेंट, UIDAI द्वारा स्टॉल लगाए गए हैं ताकि लोगों को विभिन प्रकार की यूजनाओं की जानकारी मिल सके चंदिगर कमिशन फॉर प्रोटेक्शन ओफ ट्राइल राइट द्वारा आज लड़कियों की इंडिया अम्बेस्टर और मौक पार्लेमेंट सेशन के लिए लड़कियों को सम्मानित किया गया चंदिगर के प्रिशासक वे पंजाब के राज्डिपल बनवारी लाल पुरोहित ने लड़कियों को सम्मानित किया इस अफसर पर उन्होंने कहा कि इस समय लड़कियां देश के हर शेतर में आगे हैं लेकिन अभी भी बहुत कुछ करना बाकी है ट्रिजी इस समय उत्राइपिर पेजrepyर अम्हानी आगे-अपयों है लेके घ्वरकियां लेकिन अगे साहशन में अवे जाठी विपल में टोलत हाँ औरश्झ-ने में अड़किन एक फेड siis खना अटिएविंश्यू को देखिए इसान्कराष्य श Nickêmुष्वों इस अफसर पर एक डॉक्यूमेंटरी भी दिखाई गई जिसमें चंदिगर प्रिशासन द्वारा शहर में बाल भलाई के लिए किये जाने वाले कामों का विवरंट दिया गया और बताया गया कि केंदर शासित प्रदेश किस तरह से बच्चों के अनुकूल बनाया जा रहा है करोना वाइरस का खत्रा भी टला नहीं है इसलिए सबीसे निविदन है कि बाहर जाने के समय मास्क जरूर पहने सामाजिक दूरी बनाए रखें बार बार अपने हाथ साबून से धोए और सानिटाइजर का इस्तमाल करें और आप हमारे समाचार YouTube चैनल DD News चान्दीगर, Facebook DD News चान्दीगर, Twitter handle DD News CST पर भी देख सकते हैं इसी के साथ चान्दीगर से समाचारों का सिलसला समाप्त होता है आप मैं स्टूडियो से बाहर जा रही हूँ तो मैं अपना मास्क पहन रही हूँ आप भी घर से बाहर जाएं तो मास्क जुरूर पहने, नमस्कार मलया चल के आचल से, विंध्या चल के आंगन तक, ब्रह्म पुत्र के घाट से, हिमालय के विस्तार तक, होती है मन की बात, प्रधान मंत्री के साथ, तो सुनिये इस महीने 27 परवरी सुबह 11 बचे, मन की बात, आकाश्वानी और दूरदर्शन के सभी चानलों पर, आप भी मान प्रधान मंत्री के मन की बात का हिस्सा बन सकते हैं, इसके लिए आप अपने सुझाओ, पोस्ट बॉक्स नंबर 111 आकाश्वानी दिल्ली पर भेज सकते हैं, या नमो एप या माई गव के ओपन फोरम में पोस्ट कर सकते हैं, तो याद रखें, रविवार 27 परवरी सुबह 11 बचे मन की बात ओ नंदरानी, तुम्हारे वाखन शोर ने और उसकी टोली ने सारा आथ तक मना कर रखा है पिया, तुम मन उच्छे थे, कोपियों परविश्वास है माखन की मटकी में ग्यान का सागर देखिए बाल पेश्ण, सोंवा से शुक्रवार, रात 9 बजे, सिर्फ डीडी नैशनल पर खूबसूरत अहसासों को संजोते पिरोते, ये मासूम नटखट हमारे साथ है उचलते कूते, दिल की बात कह जाएं, इनसे चुड़ी कई बाते, कुछ सच, कुछ अफवाएं जानिये हमारे साथ, हमारे नए शो में, My Pet, My Best Friend, Forever हर अभीबार, शाम साथ बजे, डीडी नैशनल पर की बात है जन-जन की, संघर्षों के कुछ किस से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की, उम्मीदें नए भारत की, महिने के आखिरी रविवार का रहता है इंतिजार, मलया चलके आचल से, विंध्या चलके आंगन तक, ब्रम पुत्र के घाट से, हिमालय के विस्ता भारत होती है मन की बात प्रधान मंतरी के साथ, तो सुनिये इस महीने 27 फरवरी सुभः 11 बचे, मन की बात आकाषवानी और दूरदशन के सभी चानलों पर, इसके अध्रिट आकाषवानी और दूरदशन के यूट्यूब चैनल और प्रसार भारती के आप, निज और पर जीव प्रसारन लाइव स्ट्रीमिंग के माध्यम से तो याद रखे रविवार 27 फरवरी सुबा 11 बचे मन की बात नमस्कार दूर तरशन चंडिगर में आप सभी का स्वागत है और आप देख रहे हैं हमारा कारेक्रम स्वस्त जीवन जहां आज हम बात करेंगे कुष्ट रोग के बारे में जो हर साल विश्व कुष्ट रोग निवस के तौर पर 30 जनवरी से लेकर 13 फरवरी तक हमारे राष्ट पिता महात्मा गांधी जी की याद में मनाया जाता है क्योंकि उन्होंने इसको क्योर करने में बहुत बड़ा इनिशेट लिया था इस कारिकरम के करने का हमारा उदेशे ये रहता है कि हर व्यक्ति को पारिवार को खास दौर पर कुष्ट रोग से सम्मंदित जानकारी देना जो उनके साथ भेदभाव किया जाता है उसको कम करना और हमारे देश से इस रोग को बिलकुल जड़ से हटाना इसका मुख्य देशे है शायद यही कारण है कि 2018 तक जहां पूरे विश्व में दो लाग तक केस आया करते थे वही अब कम होकर एक लाग तक रह गए हैं तो यही हमारी कोशिश है कि खास और भारत ब्राजिल और इंडोनेशिया ये ऐसी कंट्रीज हैं जहां पर ये रोग सबसे जादा है इसी पर आज हम तमाम जानकारी हासिल करेंगे और इसकी जानकारी देने के लिए हमारे सा स्टूडियो में एक्सपर्ट है डॉक्टर मंजीत पार जो स्टेट लेपरिसी ऑफिसर चंडिगर है तो सर आपका स्टूडियो में सवाल है नोश्कर उना ये हमारी मुहीम है कि कोशिश रहती है कि कुछ रोग के बारे में हम जादा स्टूर जानकारी दे ताकि जो ये रोग है हमारे देश से बिल्कुल जड़र से खतम हो जाए तो यही मैं जानना चाहूंगी कि कुछ रोग का इस बार का थїम क्या है और इसकी शुरुआत कैसे और कहां से होती है अजादी के अबरित मौतसब पर हम इस बार सपर्श कुष्ट रोग जागरुकता अभिहान चला रहे हैं जो कि 30 जनवरी जो कि हमारे राष्टर पिता महात्मा गांदी की पुर्ने तिथी होती है वहां से लेकर के 13 फर्विरी तक हम यह कारेकरम पिछले कई सालों से करते आ रहे हैं तो उसे संदर में इस बार भी हम लोगों को कुष्ट रोग के बारे में जागरुक करना हमारा सबसे पहला उदिश्य है ताँ जो उनको पता लगे कि कुष्ट रोग जो है वह बेमारी जो है ठीक हो सकती है एमडिटी खाने से ठीक हो सकती है और जो जल्दी से जल्दी हमें देखने के आवश्चता है और उसके बाद तुरंत हमने उसका treatment लेना है ताँ जो हम इस बेमारी को जट से खत्म कर सके हैं जी आपने यहां पर सपर्ष की बात करी तो सपर्ष किस तरह का कारेकरम है किस तरह का प्रोग्राम है तो सपर्ष जो है यह इसका theme इसलिए रखा गया है कि हमने कुछ टोगों के प्रती हमने अपनी सद्भावना रखनी है उनको हमने अपनी में स्ट्रीम में लेके आना है ता जो पेशेंट जो है उसको एक नीमित रूप से खाता है तो वह अपने आपको इस कुछ रोग से बुक्त कर सकता है डॉक्तर मंजीत इस बार की जो थीम है वो कुछ अलग रखी गई है वो थीम क्या है और उसको रखने का उदेश्य क्या है इस बार की थीम हम हर साल की तरह ही कि हमने जो कुष्ट रोगी है वो उनको हमने प्रेरित करना है कि वो इस रोग से घबराई नहीं जी लोगों को यह भरम रहता है कि कोई अभीशाप है कोई श्राप है ऐसा कुछ नहीं है ये एक किटानू है जिसको बैक्टीरिय कहते हैं मैक्रोबैक्टीम लेपर है उसकी बाद उनको भी संक्रोन हो सकता है उनमें भी यो फैल सकता है जी डॉक्टर मंजीद यहाँ पर आपने एक खास तरह के किटानों की बात करी तो सबसे पहले में यह जानना चाहूंगी कि यह किस तरह के बातावरन में पाई जाते हैं क्या हर विक्ति कहीं पर भी जहां पर भी रहता है, हवा के माद्धियम से, किया किसी को भी ये समस्या हो सकती है? ऐसा है कि जो मेख्यो बेक्टियम लेपरी जो है, ये मनुश्य के अंदर ही पाए जाता है, और ये एक मनुश्य दूसरे मनुश्य तक जो फैलता है, जब उसमें जो रोग जो है, कोई रोगी वेक्ती है जिसमें काफी ज्यादा रोग पनप चुका है और उसने अपना टीर्टमेंट नहीं करवाया किसी भी कारणवश और जो उसके साथ लोग रहते हैं वो उसे वो रोग के संक्रणों में आ सकते हैं तो कितने ज्यादा अब आपने बात कहीं कि ये हवा के माध्ध हमसे सा फैलता है तो जो परिवार के सदस्थे हैं जो उनके साथ रह रह रहे हैं और वो इलाज भी नहीं करवा रहे है तो वो कितने ज्यादा टार्गेट पर रहते हैं इस बीमारी के लिए इसमें जो बुक्स म जो हमारा contact period है, उसकी वैसे हो सकता है, पर यदि वो वैक्ति उसको हम treatment दे देते हैं, यदि वो जो भी रोगी वैक्ति है, यदि वो अपना treatment करवा लेता है, यदि शुरू भी कर लेता है, तो वो संकमरंड आगे नहीं कर सकता है, तो Dr. Manjit, इसकी classification क्या है, अगर हम कुछ श् उसमें है कि हमारे, पहले तो इसके हमें लक्षन पता होने चाहिए, तो जो लक्षन है किसी के शरीर पर कोई सुन लाल रंग का, कोई सफेद रंग का दबा हो, जिसमें सुन पन हो, जिसमें खुजली ना हो, दर्द ना हो, या किसी पर गांठी भी हो सकती हैं शरीर पे, या किसी के हाथ-पाउं सुन रहे हैं, या कई बार हाथ-पाउं में कोई विक्रिती आ जाती है, को इसके चोट लगती है, और उस चोट से उसको दर्द नहीं होता, उसके बार उसको पता भी नहीं लगता, ये चीज़े हैं, जैदि कोई भी व्यक्ति कि इस तरह के लक्षनों से प्रवावित है तो उसके तुरंत जाना चाहिए स्वास्ते के इंदर में और अपने जांच करवानी चाहिए और जांच करवाने के बाद तुरंत उसका जो इलाज है वो मुफ्त अपलब्ध है और उसके हम शुरू कर देते हैं और जहां तक अभी ह कि उसकी क्लासिविकेशन क्या है क्लासिविकेशन जो हमारे W Health Organization ने दी है वो है MB and PB होते है जिन में की जो धबे हैं वो पांच दबों से जादा हूं और जिदि वो पांच दबों से कम है वो PB में जाले आते हैं इसका जो टीटमेंट हा वो MDT के दवारा multi drug therapy हम जैसे बोलते हैं तो उसके दोरे यह संभव है तो डॉक्टर मंजीत इसकी कोई उमर है कि किस उमर के व्यक्ति को यह हो सकता है या कम उमर के व्यक्ति को भी हो सकता है यह किसी भी व्यक्ति को किसी भी समय किसी भी उमर में हो सकता है बच्चे भी इसका टार्गेट हो सकत तो कोई ऐसी महीला अगर वो गरवती है और वो इस तरह की दवाई ले रही है या उसे पता लगता है कि उसे कुछ रोग हो चुका है तो उसका बच्चा क्या इस चीज से बीमारी से आगया आने वाले समय में संकरमीत होगा या उसकी जो दवाईयां है वो सेफ होंगी इसके अविस्तार से बता है ऐसा है कि जैसे आपने बताई यह गरव से या हैरेटरी नहीं है यह पुष्ट दर पुष्ट नहीं चलता है यदि किसी वेक्ति को है यदि वो अपना इलाज कराता है जा गरव बती महिला भी है या जो महिला जिसने बच्चों को जनम दिया है यदि वो अपना इलाज करवा रही है तो उसके बच्चे को नहीं हो सकता उस दवाई का साइड इफेक्ट को इफेक्ट को इतने ज्यादा नहीं है उनके कोई ऐस तरह से वो क्योंकि हम उनके जो टेस्ट जो है जी डॉक्टर मंजीत जिसना कि मैंने आपको कहा था कि हम काफी सालों से ये कारिकरम हम करते आ रहे हैं तो उसी में एक विक्तिका सवाल था कि जिसे आपने बताया कि सुनपन है या दाग धबे हैं या गाठे बनी हुई है लेकिन उसके बाद भी उसमें सुनपन नहीं है बाक किसी निश्करश पर नहीं जा सकता तो उसको तुरंट स्वास्ते के इंदर पर जाना चाहिए किसी जो चर्म रोग विशेशक है उसके बास जाना चाहिए अपने उसकी जांच हो जाएगी उस हॉस्पिल ले जाने के बाद फिर उसका बैपसी हम लेते हैं उसका स्प्लिट स छेएं तरह का सिंप्क हो सकता है ? छिए जिसे महा ने बताकता है कि हमारे मेक्यो बेक्टी लेपरी ही है ये हमारी नर्स जो जिससे हमें पता लगता है कि खुझली का दर्द का अभास होता है, उन न्व्स को ज्यादा यह एफट करता है. यह उसमें सेंस कहता है? उसमें सैंस जो है, वो कम हो जाती है. या कई बेरी जो नर्व सर्फ पर एफेक्टर रहती है वो जो नर्व में स्वेलिंग आने के विज़े से जुंचना पन भी हो सकता है यहां पर आपने बात की थी तो क्या इस दवा के कोई साइड इफेक्ट है और यह पूरा प्रोसेस क्या है मैं आपको बताता हूँ जो MDT है यह पहले ही हमारे बलिस्टर्स होते हैं हमारे पास तो यह उमर के हसाब से जैसे यह बता रहा हूँ यह MDT पैक है यह पॉसिबस्ट लेरी के लिए है जी तो इस पैक पे जो है दवाईयां रहती है यह पहले से ही यह सरकार के दोरा आती है यह जो पूरा पैक है पूरा एक महने के लिए रहता है उपर इसके अंदर एफेंपसिन है और कलफाजमीन है और डेपसन है तो यह उपर का यह हम जो पेशन्ट है उसको हम अपने सामने जो हमारे पास हमारे स्वस्ते के इंदर में आता है तो हम उसको देते हैं और उसके बाद यह दीचे लिखा हुआ है डे टू, डे थ्री, डे फोर दिन के हसाब से यह पूरा वो 28 दिन का पता है तो यह है एक MBPAC इसी तरह से बच्चों के लिए है यह बच्चों का MBPAC है तो इनमें यह पहले से बने बनाए हमारे आते हैं यह उमर के हसाब से दी जाते हैं तो यह पेशन्ट जो है MBPAC को उसको जो टीट्मेंट जो है यह बारा महीने में खतब करना होता है जी जो बारा महीने में यह बारा पते खा लेता है तो वो कुछ ट्रोग से मुक्त हो जाता है जी तो कई बार करन वाश्चों को पेशेंट्स नहीं एक या दो महीने का इसमें गैप आ जाता है तो वो बारा महीन जो मैंने बताये, जिसमें सुनपन हो जा वो हो, तो वो यह जो पांच से कम नंबर में है, तो हम उनको यह पीवी पैक देते हैं, यह जो दवा है, यह चे महिने चलती है, यह अडल्ट्स के लिए है, इसी तरह से यह बच्चों के लिए है, यह दोनों अलग-अलग से बिस्ट उनको खिलाते हैं, और उसके बाद दो से लेकर 28 दिन का पूरा सर्कल रहता है, यह जो यह दवा जो है, यह पूरे 6 महिने में उसको खाने है, 6 पते खाने हैं, तो जो यह वाली दवा है, यह सिम्टम के लिए है, और जो दूसरी आपने दवा बेता ही, वो जो उसको पूरी पोन की बारा महिने का चलता है, यह सर्क 40 मह पटान हम उसकोर हो शोटेहते हैं, कुछ शक्रवासया, यह इस तरह से ईव्टम ना महिना में कंप्लीट करना होता है. अपने स्वास्ति के दरफे जाता है और अपना कीवर M.D.T. उसको दोबारा या कोई चेंज करके धेनी पड़ती है, कि इससंस केसे हमारे पास आ सकते हैं, पर ये बहुत ही नामात्र रहते हैं. कितने परसेंट केसे इसमें जान्से रहते हैं? तो यह जितने भी दवा है, सारी free of cost है या उसके कोई चार्जिस लिये जाते हैं? सारी दवाएं सभी तरह के इनको जो हमारी स्वास्ते के इनको फेसिलेटीस हैं वो free of cost हैं उनके लिए कोई पैसा नहीं है, उनके जांच free है उनका इवन जो हम इन स्प्लिंट्स विगरा देते हैं जो अलग से हम सपोर्टिव डीपी अमार बोलते हैं disability prevention and medical rehabilitation में उस सब free available है और सारे स्वास्त के इंदर पर अबिलेबल है तो क्या डॉक्टर मंजीत यहां से कोई भी कहीं पर मंगवा सकता है या किसी भी स्टेट में कोई बंदा ले सकता है यह आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया कि जैसे हमारे प्रवासी जो बंधू रहत जाने की जरूरत रही है कोई भी स्वास्तिक इंदर पर जाए जिला लेवल पर या अपने इस तैसी लेवल पर वहां से प्राप्त कर सकता है तो यह चीज नहीं हो सकती कि अगर वह भी चंडिगड में है या इसके बाद वो किसी और जगा पर जाता है और उसके बास दवा खतम होगी है तो वहां से भी वह असांस ले सकता है हम एक कार्ड बना कर देते हैं उसको उसको कार्ड पर लिखा जाता है भी इसको यह ट्रीटमेंट इतनी डेट से शुरू हुआ second pack इतना ये महीने का पूरा एक महीने का पूरा ब्योरा रहता है तो वो जाकर हम पर दिखा सकता है कि मैंने ये treatment चल रहा है तो अपना वो treatment वहां से भी continue कर सकता है डॉक्टर मंजीत यहां पर बात की थी परिवार के सदस्यों को लेकर तो क्या उनके लिए भी पहले से कोई precaution ली जाती है क्योंकि अब वो समय तो नहीं है पहले होता था कि बिल्कुल निगलेट कर दिया जाता था कुछ ट्रोगियों के कुछ जो रहने के विवस्ता लग की जाती थी अगर वो परिवार में रह रहा है तो परिवार के सदस्यों की सेफटी के लिए क्या कोई दवा दी जाती है इसके अंदर ऐसा है कि यदि कोई patient हमको मिलता है कोई नया patient हमको मिलता है तो हम क्या करते हैं पहले तो उसका treatment शुरू करते हैं उसे बँद उसके परिवार के सद से जहां पर बुर काम करता है। उसके जो सहयोगी रहते हैं। जा उसके सह कर्बी रहते हैं। तो उनकी हम जाँच करते हैं। उसके हम वहीं लेने के बाद उनको रोग होने की जो चांसे साथ बहुत कम हो जाते हैं जी तो डॉक्टर मंजीत अगर हम ट्राइस सीटी की बात करें तो आपकी टीम किस तरह से काम करते हैं इस तरह की रोगियों को ढूंडने के लिए चाहे हम कितना भी परचार कर लें लेकिन कहीं न इस तरह से कोई उनकी समस्या है तो उनको लेकर के स्वास्ते गंदर लेकर आएं ताँ जो हम उनका डांच करा सकें तो उनका इलाज करवाएं और दूसरा यह है कि जो हमारी इस अपनी सर्विसेज हैं वह एक तो है हमारी पैसिव जो हमारे पेशिंट सीधा हमारे OPD में आत कि थी एक टीछ चांट करते हैं जो संधिको को सकता है तो हम उनको अगे उनक आगे जो जा के लिए उनकी बिमारी के पर्टिकुलर इडेटिफिकेशन के लिए हम उनको अपने स्किन स्पेशलेस के बाद भेजते हैं उसके बाद उसके टेस्ट होनके बाद जब यह हो जाता है कि उसको बिमारी है तो हम उसका टीटमेट शुरू कर देते हैं तो यह हमारा एक एक एक्टिव केस डिटेक्शन रेगुलर सर्विलेंस से चल रहा है कि पिछले साल से शुरू हुआ है यह अगले दो साल तक और चलेगा है तीन साल लगातार ही हमारा यह केस डिटेक्शन सर्विलेंस रहेगा तो डॉक्टर मिंजीत जिसना कि आपके टीम इतने बड़े लावल के ओपर काम कर रही है तो अगर हम स्पैसिफिकली चंडिगड की बात करें तो यहां पर अब केस कितने कम हुए है या कितनी हमें इस से लाब कितना मिला है इस तरह की महीम चलाने से इस सबसे बड़ी जो हमें लाब यह मिला है कि लोगों के दर था हम उसको काफी हद तक दूर करने में सफल हुए हैं दूसरा हमारे पास जो पेशिंट्स हैं कि जो इनको नहीं पता था उनको हम ढूंड सके हैं बेशक इस बाद जो हमारे पास पहले राउंड में जो हमने च प्लब व्णुद dismissal अंख़े हम से यह है शिर्ट यह लां कि जो दिया शुकल देश है उसको फैलने से और रों कर पाएंगे और उसको कम करने में रोंकने 2013 कज जुरूर इसका बहुत अच्छे नेतीज़े आ रहे हैं जैसे मैं आपको बता है एक तो लोगों के मनमें जो डर था ना जो लोग ये समझते थे कि कुछ टोग अभिशाप है या इससे हमें ये लोग बाहर नहीं आते थे वो एक कुंठा में रहते थे और वो सी रोग से वो अ चामि बाट करेंगे ऐस साल उन्हें हमें साब लाल जी प्रहिज जी ने उन्होंने एक मैसेज दिया है इस में लिखा यह ये कहा है हम हम भरसक प्रयास करेंगे हर जो भी कुश्ट रोगया उसको ढूनने का हर प्रयास करेंगे उसकी साहयता करेंगे हम और उनको पूर जो वो दे करके उसको कुष्ट भुक्त करवाएंगे और हम यह भी एक संकल्प लिया है कि हम ना किसी से भेदवाब करेंगे ना किसी को उनके रपती भेदवाद करने की कोशिश करने देंगे. यहाँ पर शायद कुछ अलग तरह के आपने कुछ चपल शायद इस तरह के रोग्यों के लिए बनाई है। तो चल्ले में ठीक रहता है, हमारे पास finger splints रहते हैं भी आहाथों पर चोट ना लगे, प्रेशर जैसे होते हैं जहां बैठते हैं तो उनके टकने पर आप देखेंगे कि इस बार उनके जख्म हो जाते हैं तो उसके लिए भी हमारे पास यंत रहते हैं। जैसे ही हमारे पा उनको ना तो कंकड चुब सकता है ना कोई कील घुच सकती है वो इस तरह से डिजाइन रहते हैं। ताकि अगर चुबे तो चुबेगी नहीं कोई जब चुबती है तो उनके पता नहीं लगता तो उनको वो सख्म हो जाता हैं। उससे जो injury होती है उसको बचाने के लिए हम यह इस्तेमल करते हैं और जो इसकी उपरी सताह होती है जो वो सौफ्ट रहती है ताज जो जब वो चलें तो उनके जो पैर के तलवे हैं उनको भी कोई हानी ना पहुंचे तो इसलिए हम इस तरह के यह जो चपल हम फ्री आफ कॉस्ट इनको प्रिवाइड करते हैं जितने ही ह उसके सबसे अगर बात करें कुछ रोगी सबसे दीधे क्या हो सकते हैं अगर ध्यान ना दिया जाये तो रोगी किस हद पहुंचे है अगर झित सबसे बड़ा दे है या हमारा एक एम कि हम उसको भाइ उसको पहचाने और जल्दी इलाज करवाएं रहेजिक नहीं कर होती है हम यही हम चाहते हैं कि हमारा जो भी रोगी है इस तरह किसी को भी लक्षन है वो क्रिपया अपने आपको अपने घर में ना रखे वो स्वास्ते गिंदर पर आए अपनी जांच करुआए अपना जो इलाज है जल्दी से जल्दी करुआए अमडीटी खाए और इस बेशक उनका इलाज चल रहा है, उनकी जो पहचान है वो अलग रखी जाती है, तो क्या वो नॉर्मल इंसान की तरह पबिलीकली घूम सकते हैं, क्या उनसे आम पबलीक को कोई नुकसान होने के या उनके छीकने या खासने से कोई बैक्टिरिया हवा में आ सकता है कि सामने किस के बहुत जल्दी सिम्टम सामने नहीं आते तो किस तरह की सावधानिया रखनी चाहिए यह रखी जाती है जो जबने इस पर्ष जागरुकता कुष्ट रोग जागरुकता अभियान जो हम चला रहे हैं उसका जो में परपस इसी यही है कि कोई भी व्यक्ति जो कुष्ट जोग से प्रभावित है जिए वह अपने उसने अपना जो दवा ले चुका है पूरा एक साल उसने कर लिया है जा इवन स्टार्ट भी कर लिया है तो उसके द्वारा आगे संक करूने जो है नहीं होता तो इसलिए वह अपना नॉमल अपने परिवार के बीच में रह सकता है उसको कहीं अलग से रखने की ज़रूरत नहीं है वह अपने जहां पर काम कर रहा है वहां पर काम अपना कर सकता है जिए कोई विद्यार्थी पढ़ रहा है उसको वह अपना पढ़ सकता है इसमें उसके से जाथ कोई भेदवाब किसी तरह का हम ने नहीं करना है जी के RCS şey किरुवाते हैं इन्हें के थे लिए उसके लिए उसके लिए के पास्ट जो सब्सक्राइब हैं हमघा इम पेशनें की जो हम आप सब्सक्राइब उनको बेसी है दिए फ़ाई टी में तो वहां पर उनकर उनका इनका सरजरी के होती है ऋस ती जो विक्रिती जी सकता है और मैं आपको और जानकर देना चाहता हूँ कि RCS जो है बिल्कुल free of cost है वहां पे रहने का, खाने का, सर्जरी का, कोई किसी तरह का पैसा नहीं है ये बिल्कुल निश्छलक है और इसके अलावा सरकार उनको को एक भत्ता भी देती है, 8000 रुपे, जो की जो पेशेंट है, जो जिस दारान वो पेशेंट अपना हॉस्पिल में रहता है भी उसका कोई कमाई का साधन नहीं है तो उसको वह भी सरकार द्वारा भत्ता मिलता है तो ड्राक्टर मंजी, जिसना की कई लोगों को अगर है तो क्या कोई help line number ऐसा है कि कई बार कोई सामने एक दम से नहीं आना चाहता या उसका कोई सही होगी भी नहीं होता, परिवार में नहीं है, तो कोई ऐसा number है कि जिस पर call करके वो यह जान सकें या फिर कहीं पर भी जनरल multi specialty hospital जिसे हम GMSH sector 16 कहते हैं, वहां पर यह आपको आ सकते हैं, कभी भी आ सकते हैं, आप 9-3 के बीच हमारा सारा staff वहां पर रहता है, इसके अलावा जो एक number मैं आपको देता हूँ, यह है 0172 जो कि हमारा चंडिगर का code है और उसके जो आगे number है, वो है 2783258, मैं फिर दोबारा कहता हूँ, 2783258, तो इस पर वो कभी भी अपना call करके, जो भी उसकी समस्या है, कोई उसकी शंका है, कोई जानकारी है, वो हम से प्राप्ट कर सकता है, और वो अपनी appointment लेकर के हमारे पास आ सकता है, और उसको हम पहले के पहल के अधार पे देखते हैं, ता जो उ उस दिन की जो उसकी दिहारी है, जा उसका हो है, उस पर कोई असर ना पड़े, हमारे पास आए, अपना जान्च करवाए, जा अपना treatment उसको लेना चाहता है, वो लेकर के वो उतरण जा सकता है, तो डोक्टर मंजीत, कुछ इस तरह के लोगों के लिए कुछ खाने की कुछ मुछ खास लेना होता है? जो नोर्म All Norma Routine में जो डाइट रहती है, वही रहती है इनकी? इसमें एहसी कोई डाइट का उग जादा रोल नहीं है, जासे हम बैलन्स डाइट हम कहते है अपनी है, जो हम बैलनस डाइट अपनी ले सकते हैं, जो हम पुछानों का नार्मली खात और जब घर जाते हैं, फिर भी अपनी जांच कोई चोट तो नहीं लगी, क्योंकि उनको ध्यान रखना होता है, जो चोट लगती है तो पता नहीं लगता, जिदि उन्हें कोई चीज उठानी है, कोई तवे से जा कुछ गैस के चुले से, तो उसको कपड़े से उठाएं, ता बात हुई पेशेंट्स के बारे में जितना भी हमने बच्चों बजूर्गों के बारे में हमने बात करी अभी हमने बात की थी आपकी टीम को लेकर जो जगा जगा जाकर काम करती है कि इस तरह के जितने मरीज हैं उन्हें डिटक्ट करने के लिए तो वो किस तरह से अपने नहीं हुआ है, तो हमारे जो जतने भी टी मेमबर्स थांट को टे निक दी होती है, ऑrit twent करने के बाद हम उनको जांच करके उनकी लाज कर दें जी बहुत अच्छी डॉक्टर मनजीत जो भी आप काम कर रहे हैं आपने बहुत सारी स्कीम्स यहां पर बिताई है कोशिश हमारी यही है कि बार-बार यही है साल-दर-साल की एक तो यह रोग जो है वो जड़ से हमारा ख और M.D. खाकर इस रोग से मुक्ति पाएं और मेरी बाकी सभी लोगों से ये विंती है कि कुछ रोगी के साथ किसी तरह का कोई भी भेद भाव न करें उनको में स्टीम में लाने की पूरी पूरी भरसक पिरास करें और उनकी मदद करें धन्यवाद जी डॉक्टर मंजीत आप कि हम सबके साथ साथ हम ये कोशिश करें कि इस तरह के रोगी का अगर हमें पता लगता है तो उसका हम इलाज करवाएं क्योंकि इलाज पूरी तरह से फ्री आफ कॉस्ट है इसके कोई भी चार्जिस नहीं है इन से हीन भावना ना की जाए इनको एक सामाने जीवन जीने दि उन्होंने पूरी तरह से ध्रातल के उपर उतर कर इन लोगों की सहायता की थी इसमें आप लोग भी साथ दें तो आज किस खास पेशकर्श में इतना ही हमें दीजिए जादत नमश्कार्ण दूर दर्शन नाशनल पर सोमवार से शुक्रवार रात साड़े आठ बजे आप देखते हैं धारावाहिक पूरस कभी छूट जाए आपका कोई एपिसोड तो बिल्कुल ना कीजिए फिक्र देखिए पूरस के पूरे हफ़ते के एपिसोड वैक टू बैक हर्शानिवाद शाम साड़े आठ बजे से सिर्फ दूर दर्शन नाशनल पर दूर दर्शन नाशनल पर सोमवार से शुक्रवार रात नौ बजे आप देखते हैं धारावाहिक बाल कुष्ण कभी छूट जाए आपका कोई अपिसोड तो बिलकुल न कीजिए फिक्र देखाओ इन्हें किस तरह ये सर्ब मर्शों देखिए बाल कुष्ण के पूरे हफ़ते के एपिसोड बैक टू बैक हर रवीवार शाम साड़े आठ बजे से सिर्फ दूर दर्शन नाशनल पर बिस्ट इन्डीज की टीम को दी शिकस्त अब बारी श्री लंकाई टीम की टीम इंडिया तयार है अपने अगले मिशन के लिए देखिए तीन मैचों की टी ट्विंटी सीरीज का सीधा प्रसारण डीडी स्पोर्ट्स पर खूपसूरत अहसासों को संजोते पिरोते ये मासूम नटखट हमारे साथ हूँ उचलते खूते दिल की बात कह जाएं इनसे जुड़ी कई बाते कुछ सच कुछ अफवाएं जानिये हमारे साथ हमारे नए शो में माई पेट, माई बेस प्रेंड फोरेवर हर अभी बार शांत साथ बजे डीडी नाशनल पर मन की बात है जन जन की संघर्षों के कुछ किस से कहानी कुछ सफलताओं की अनकही विरासत की उम्मीदे नए भारत की महिने के आखिरी रविवार का रहता है इंतिजार मलया चलके आचल से विंध्या चलके आंगन तक ब्रह्म पुत्र के घाट से हिमालय के विस्तार तक होती है मन की बात प्रधान मंत्री के साथ तो सुनिये इस महीने 27 परवरी सुबह 11 बजे मन की बात आकाश्वानी और दूरदर्शन के सभी चानलों पर इसके तिरे दाकाश वानी और दूरदशन के यूट्यूब चैनल और प्रसार भारती के आप न्यूज ओन एर पर सजीव प्रसारन लाइव स्ट्रीमिंग के माध्यम से तो याद रखे रविवार 27 परवरी सुबा 11 बचे मन की बात मन लेजे कुठे यू तो मैं डिग जावे मेनू छुके गाँ के ना एक दीन बामा विच मैं बोजलू नी पामे लड़े तेरी माँ हाई मन लेजे कुठे यू तो मैं डिग जावे मेनू छुके गाँ के ना देख दीन भामा विच मैं बोज लोनी पावें लड़े तेरी मा सोड़िये सच्चो सच्ची दसी वे मजाग दाने करदां ततड़ी दां दिल रेंदां हर बेले डारदां सच्चो सच्ची दसी वे मजाग दाने करदां ततड़ी दां दिल रेंदां हर बेले डारदां छड़े ना तू छड़े ना तू जामी मैंनो कली सोण आवे दिल होबे तां थां तां मेरे वारे बिल्लो तेनू पैगी कादी शकनी थोड़े दिन ठैर थोड़ा होसला तू रखनी मेरे वारे बिल्लो तेनू पैगी कादी शकनी थोड़े दिन ठैर थोड़ा होसला तू रखनी तेरी जिन्दगी दे विच रंग पारदू निमे तो होई ना परा मन ले जे हाल दे मन ले जे मन ले जे कोठे यू तो मैं डिक जावे मैंनो छुटेगा केलना एक दीनू बामा विच मैं बोच लोनी पामे लड़े पेरी मा सोनिये तेरे कोड चन्ना में नूए होसी उमीद वे आज तो मैं तेरी होगे ब्रागियां मुरीद वे तेरे गोड़ चन्ना में नूए होसी अमीद वे, आज तो मैं तेरी होके बैगियां पुरीद वे तेरे उत्तों, हालबे तेरे उत्तों, तेरे उत्तों हानियां मैं जंदवार दो वे ससी फोणी दीतार मन ले जन गठे उतम है दीक जावे मेंनौ चुके such a9 तेलताँ परीटा दाची राझतो पेरेदार नी, जैन नालो वस तेननों करड़ा थाए प्यार नी पेलता परिता दाची रापों पेरेदारनी चार नाल वद तैनु कर दाय प्यारनी तूखी जाने साथे दिल विंच बल्लीये निकिन्नी तेरे लईये था हाई मान लेजे, होई मान लेजे, मान लेजे को ठेयो तो मैं अडिक जावे मैंनू चुके घांके ना पेग दिनू बामा विच मैं बोज लूनी भावे लड़े तेरी मा सणी आये गित्ते विच्च जोत्व मैं नाच्च पई, बनेर आते ताड़ी उत्ते ताड़ी वाज्च पई लक नूह लाके जोत्व मारे ठुमके हट्ट पिछ नेड़ नातु आई चोब्बरा, लेंगा मेरा दूर तक आवे कुमके परहोजा नेड़ नातु आई मुंडिया, लेंगा मेरा दूर तक आवे कुमके